दोस्तो जैश्री राम मैं ही मांशु शारम आपके अपने ही चेनल एश्ट्रोविच सर्माजी में आप सभी का हार्दी खार्दी का भिनन्दन करता हूँ बेसिकली हम बात कर रहे थे बार्वु लगनों में बनने वाले धनियोग के विशे में आज हम उन कुणडलीों के विशे में बात करेंगे जो 12 नंबर से चालू होती है अर्थात मिन लगन की कुणडली में हमें धन का योग कैसे देखना है देखिए जो दूसरा भाव होता है वा धन का भाव होता है मिन लगन की कुंडली में भाग भाव के स्वामी और साथ ही साथ दूसरे भाव के स्वामी दोनों के उपर मंगल देव काधिपत्ति रहता है यह जो दूसरा भाव है जो धन को दिखाता है इसके मालिक भी मंगल देव नवम भाव जो भागे को दिखाता है उसके मालिक भी मंगल देव सबसे पहली बात जाए इसे ही आपके हाथ में मिल लगने के कुंडली लगे सबसे पहले देखिए मंगल देव क्या दुथी भाव में बैटे हैं क्या नवम भाव में बैटे हैं क्या ग्यारवे भाव में बैठे हैं, ग्यारवा भाव जो होता है, यहाँ पर दस नमबर आता है, मिल लगन की कुंडली में, और ग्यारवे भाव में दस नमबर लिखा है, दस नमबर मतलब मकर रासे, और मकर राश्ची में मंगल दे वोच्चिके होते हैं, सबसे पहले इससे कॉंभीनेशन को देखना है यहां नहीं बैठे हैं कोई बात नहीं क्या केंदर त्रिकोने में बाइचे हैं यहाँ पर लगनेश होते हैं व्रिषपती देव लगनेश होते हैं उन्हें दो केंद्र का घर मिला हुआ है पहला स्वयम लगर और दूसरा दसंभाव कर्म भाव के भी मालिक है व्रिषपती देव का पोजिशन क्या व्रिषपती देव अपने उचिकिरासी में शुरासी में बैठे इन सब चीजों को हमें देखना है नम्मर तीन जब कभी भी मिन लगन में शनी देव तरीती भ़व के मालिक शुक्र देव जब कभी भी ग्यारवे आप लगन से गिनते ही वे आएंगे एक दो तीन चार पाँच चैसाथ आठ नौ दस ग्यार्वा है जब कभी वे शुक्र देव ग्यारवे भाव में आएंगे और ग्यारवे भाव के स्वामी शनी देव तृति भाव में आके बैठेंगे तो छोटे भाई से, मित्रों से, पाटनर्शिप से, बड़े भाई से इन सबसे धनलाब होना दिखाता है इसी प्रकार से मीन लगन की कुंडली में जब बुद्ध दियो दुती भाव में तथा मंगल दियो चतुर्त भाव में आके बढ़ते हैं सातवे भाव के स्वामी बुद्ध दियो दुती भाव में जाके बढ़ते हैं और दुती भाव और भाग के भाव के स्वामी विवाह में आकर बढ़ते हैं अर्थात सातवे भाव में आकर बढ़ते हैं तो विवाह उपरांत भाग योदाय का एक महाधन योग बनता है इसी प्रकार से गज केश्र योग के विशय में पर्टिकुलर बात करूँ बारा लगन होते हैं बारा लगन में दो तीन कुछ ऐसे लगन है यह उस लगन में केंद्र में त्रिकुन में जाके गज केश्र योग बन गया तो वाकई वैसा ही फली भूत होता है जैसा पुस्तकों में लिखा हुआ है उसमें से एक लगन है मीन लगन में येदी पंचम भाव में व्रिहश्पति देव और चंद्रद्यों की यूति हो जाए ऐसा गज केश्री योग की मैं क्या बताऊं जैसा सास्त्रोत प्रमाण मिलता है बिल्कूल वह ऐसे ही घटनाई जीवन में घटती है इसके साथ ही साथ मीन लगन वालों के लिए दि चंद्रमा और मंगल देव छाए आट बारा में आके बढ़ गए नीच के हो के बढ़ जाए बुरे ग्रहों के द्रिश्टी में आके बढ़ जाये आने वाले कारिकरम में मैं इस विश्याय पे जरूर वीडियो बनाकर लेकर आऊंगा और मिन लग्न में यहीं चंद्रदेव और मंगलदेव की इस्तिति खराब है तो ऐसे कौन से आपको उपाय करना है जहाँ बीना किसी प्रकार की धनराशिक खर्च किए हुए, आप इस प्रोब्लम को कैसे शाल्ट आउट करेंगे और सॉल्व करेंगे, मैं आपको आने वाले कारिक्रम में इस विशाय पे जरूर वीडियो बना कर लिखा रहूँ, चली आ पांचवे भाव में आकर बैठ जाए ऐसा धन का योग बनता है कि व्यक्ति ना केवाल अपने घर में धनी होता है बलकि उस मौले का उस वाड का उस सहर का अपने कूल का अपने कांदान का भी सबसे अमीर व्यक्ति होता है धन संचय के कारण उसकी अलग अलग जगा बाते निकलती है रहे और उस वैक्तिक पास इतना जबर्दस्त धन है इतना ज्यादा धन है वह कॉम्मिनेशन बनता है यदि पंचम भाव में चंद्रदेव बैठे हों और विर्यश्पति देव ग्यारवे भाव में हो जाए और मैं विसावस्तू को लेकर मैं आपकी सेवा में हाजीर होंगा और उस विसावस्तू की उपर फिर मैं आपके साथ बात करूंगा आज के लिए दोस्तो नमस्कार जैश्री राम